Hello first standard, this is your EVS lecture and today we are going to learn new lesson. Lesson number 4.2 Natural Environment. तो आज हम हमारे जो environment के बारे में सीखने वाले हैं। Our solar system consist of the sun and eight planet. तो हमारे जो ये सोलर सिस्टम है उसमें सन और उसके अलावा दूसरे आठ प्लैनेट होते हैं। The sun is a star at the center of our solar system. और सन क्या होता है? स्टार, मतलब सेंटर में जो होता है प्लैनेट उसे स्टार प्लैनेट बोलते हैं, तो वो सन होता है। देखिए ये सोलर सिस्टम है और ये सन सेंटर में है और बाकी के जो आठ प्लैनेट है वो साइड में है। The earth and the other planet move around the sun. और हम किस पे रहते हैं? अर्थ पे, मतलब पृथ्वी पे हम रहते हैं ना, तो पृथ्वी और दूस-, इसके अलावा जो दूसरे प्लैनेट है वो सन के आसपास घूमते हैं। The earth is round like a ball. और हमारी अर्थ कैसी है? बॉल शेप जैसी दिखती है, राउंड। देखिए ये सन है और इसके आसपास ये आठ प्लैनेट ऐसे घूमते हैं। Three quarters of the earth surface is covered by water. तो हमारे जो पृथ्वी पे थर्ड पार्ट है, मतलब जो तीन पार्ट है पृथ्वी के, वो पूरे पानी से भरे हुए हैं। Wake up, it is a day. तो जब सुबह होती है तब हम उठते हैं। Did you sleep well? Did you know that you went for a ride? No, well the earth is in a constant state of movement. It keep moving slowly around the sun. क्या आप अच्छे से सोए क्या? क्या आपको पता है जो हमारी पृथ्वी है वो धीरे धीरे सन के आजू बाजू घूमती रहती है, वो कंटिन्यूसली घूमती रहती है slowly. As you are on the earth, you too are moving with it. तो अभी हम, हम भी पृथ्वी पे रहते हैं तो हम भी मूव होते रहते हैं, पर हमें वो महसूस नहीं होता है। The sun give heat and light to the turning earth. तो जैसे पृथ्वी घूमती है सन के साइड में, वैसे सन की जो लाइट है पृथ्वी के पार्ट पे गिरती जाती है। जिस तरफ से पृथ्वी घूमती है उस तरफ ज़्यादा लाइट होती है।
The natural thing on the surface of the earth are mountains, hill, valleys, deserts, soils, rocks, river, lakes, seas and ocean. A mountains or hill is a pieces of land. तो हमारे अर्थ के ऊपर नेचुरल थिंग कौन से होते? तो जो पर्वत होते, हिल होते हैं, डेजर्ट्स, मिट्टी, पत्थर, रिवर, लेक, सी, ओशंस, ये सब क्या है? नेचुरल थिंग है जो अर्थ पे होते हैं। माउंटेन्स और जो हिल्स होते हैं वो लैंड के पीसेस होते हैं। It rise up above the land around it, मतलब वो उस एरिया के लैंड से थोड़ी उसकी ऊंचाई ज़्यादा होती है, इसलिए हम उसे हिल्स और माउंटेन्स बोलते हैं। A hill is a smaller than a mountain. और जो हिल होती है वो माउंटेन से छोटे होते हैं और माउंटेन बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं। ये देखिए, ये माउंटेन्स है और ये हिल्स है। A valley is a narrow piece of land between two hills. तो जो दो हिल्स होते हैं उसके बीच में का जो एरिया होता है उसे हम वैली बोलते हैं। ये देखिए, ये दो माउंटेन है और इस यहाँ से एक वैली निकलती है। Sometime there is a river flowing through the valley. और कभी-कभी इस वैली से रिवर गुजरती है। ये देखिए, इस यहाँ पे दो माउंटेन है और यहाँ पे एक वैली है, छोटी सी जगह है और वहीं पे रिवर है। A desert is a dry land made up of sand. ये देखिए, ये डेजर्ट है, वो सूखी मिट्टी से बना हुआ होता है, सिर्फ मिट्टी ही होती है डेजर्ट, मतलब ये डेजर्ट है। Soil is made up of tiny bits of rock. मिट्टी कैसे बनते हैं? जो रॉक्स होते पत्थर होते हैं, वो छोटे छोटे हो जाते हैं पीसेस में और उसकी मिट्टी में वो कन्वर्ट होते हैं जब पत्थर पूरे घिसते हैं। Rocks are of many shape, size and colour. और रॉक्स जो हम पत्थर देखते हैं वो अलग अलग साइज के, शेप के और कलर के होते हैं। Marble, slate and granite are some of the rock. ये देखिए, ये मार्बल है, ये रॉक्स है, ग्रेनाइट, ये सब क्या है, स्लैट, ये सब रॉक्स के टाइप है। Iron is found in the earth, it mixed with other metal to get steel. और हमें आयरन भी अर्थ के ऊपर ही मिलता है और उसे दूसरे धातु के साथ मिलाया जाता है और उसे स्टील बनाया जाता है, जो हम स्टील के यूटेंसिल वगैरह यूज़ करते हैं। I made from iron. ये देखिए, ये नेल है जो हम दीवार में लगाते हैं ताकि हमें कुछ वॉच वगैरह दीवार पे अगर लगानी हो तो हम ये नेल यूज़ करते हैं जो आयरन से बनी होती है। We are all made from steel. तो जो हम जिस ग्लास से हम पानी पीते हैं, जिस बर्तन में हम खाते हैं, चम्मच से खाते हैं, वो सब स्टील से बने होते हैं। और ये लेक है और ये सी है। Diamond, gold, silver, emerald. We are precious stone and metals. We shine, we flash, we sparkle. You get us all from the earth. तो ये जो डायमंड्स, गोल्ड, सिल्वर, इमरल्ड ये सब होते हैं, ये सब धातु होते हैं जो हमें अर्थ पे मिलते हैं और वो बहुत ही महंगा धातु होता है। ये सब हमें मेटल से बना के मिलते हैं, गोल्ड के जो रिंग वगैरह हम बनाते हैं और वो शाइन करते हैं, स्पार्कल करते हैं। एक्साइटिंग एक्टिविटी, यहाँ पे एक एक्टिविटी है, collect different rocks and observe their size, shape and colour. तो आपको अलग-अलग प्रकार के जो पत्थर है, अलग-अलग साइज़ के कलर के पत्थर कलेक्ट करने हैं और देखना है कि इसमें क्या-क्या डिफरेंस है। Do you know materials found in the nat- nature that are useful or necessary for people to live are called natural resources. जो चीज़ें हमें नेचर से मिलती है उन्हें हम क्या बोलते हैं, और जो हम यूज़ करते हैं उन्हें हम नेचुरल रिसोर्सेज बोलते हैं। तो ये जो गोल्ड, डायमंड जो है उसका जो धातु है वो ये सब हमें नेचर से मिलते हैं। आयरन ये सब हमें, ये सब नेचुरल रिसोर्सेस है। तो हमारे पास जो नेचुरल रिसोर्सेस है वो हमें अच्छे से यूज़ करने हैं, उनका वेस्ट नहीं करना है। इस लेसन में हमने सीखा सोलर सिस्टम क्या है, उसमें कितने प्लैनेट होते हैं, अर्थ का शेप क्या होता है, अर्थ सन के अराउंड घूमती है, अर्थ पे कौन से नेचुरल रिसोर्सेस है। तो आपको ये वीडियो अच्छे से देखना है और लेसन अच्छे से रीड करना है। Thank you.